सो, पहला मैच जैसा शुरुआत होना था उसी तरीके से शुरुआत किया है यहाँ पे चेन्नई सुपर किंग्स मेरे भाई। और चेन्नई सुपर किंग्स ने छह विकेट के साथ rcb को हरा दिया है पहले मैच में ipl 2024 का। एंड मैच में देखा जाए तो मतलब आज का जो हीरो है मैच का तो वो तो भाई थंबनेल में आपको दिख ही रहा है भाई। हम लोग पहले भी बात किए थे कि जब Mustafizur Rahman चिपक में खेलेगा तो इसको बहुत ज़्यादा सूट करने वाला है ये पिच। दिल्ली में लास्ट के दो साल उतने अच्छे तरीके से इसका गया नहीं था, बट सही जगह पे जब सही प्लेयर आता है ना भाई, और वो अगर महेंद्र सिंह dhoni के कप्तानी के अंदर आता है तो ये ऐसा चमकता है, ऐसा चमकता है जो कि आज पहले मैच में दिख गया भाई। और इस तरीके से अगर ये बंदा चला पूरा सीजन तो कमाल कर सकता है मेरे भाई। क्या हाल चाल भाई लोग, एक ही दिन में मतलब ipl आ चुका है, इतना ज्यादा मतलब मजा आ गया भाई, मजा आ गया। But hats off to Dinesh Karthik and Anuj Rawat. अगर वो लोग आज वहीं पे रन नहीं मारते ना भाई, तो I think ये मैच उतना इंटरेस्टिंग होता ही नहीं भाई, ये मैच कतई जाता ही नहीं कहीं पे। बाय the way मेरा साउंड फाउंड सब आ रहा है ना भाई लोग, ये बताना एक बार। माही भाई को ये पिक्चर में बोला जा रहा है कि माही भाई हमको तो फाइफर लेना था, नहीं मिला, क्या करे यार। कैसे हो भाई लोग बताइए। आय हाय। और आज से हम लोग करने वाले हैं पोस्ट मैच लाइव। हमने रखे थे अपने फैंटेसी टीम में Mustafizur Rahman को भाई, पूरे मार्केट में भाई आज कोई नहीं रखा Mustafizur Rahman को, बट हमने रखा क्योंकि हमें था भरोसा इस प्लेयर पे, और ये प्लेयर ने मेरे को वन साइडेड जिताया आज। अगर आपको देखना है फैंस, देखो लिंक है Telegram चैनल का, अगर आप भी चाहते हो फैंटेसी से पैसा कमाना तो सीधा जाके वहां पे क्लिक कीजिए और ज्वाइन हो जाइए। और जल्दी से लाइक कर दीजिए csk फैंस मेरे भाई, जल्दी से लाइक कर दीजिए। और क्या हालचाल भाई लोग, स्नाइपर भाई क्या हालचाल, 74 जीता है, welcome welcome भाई, बहुत पैसा कमाओ तुम लोग, हम चाहते हैं, बट पहले csk फैंस एक बार लाइक हो जाए। आज से हम लोग करने वाले हैं पोस्ट मैच लाइव। देखो आप लोगों से ही मैं पूछ के करूंगा, आप लोगों का कमेंट भी लेंगे, सवाल का आंसर करेंगे, और ज्यादा देर तक नहीं करेंगे क्योंकि 12 बजे तक ipl खत्म हो रहा है, इस साल 8 बजे से चालू हो रहा है, तो एक घंटे करने वाले हैं। और कहां से शुरुआत करें, शुरुआत तो फैफ डुप्लेसिस से करना पड़ेगा। एंड फैफ ने क्या शुरुआत किया था, अगर देखा जाए फैफ डुप्लेसिस क्या बेहतरीन शुरुआत किया था, धुआंधारी पारी खेल रहा था, बट गेम चेंजर मतलब पूरी तरह से देखा जाए तो दीपक चाहर को धो रहे थे। kohli को तुम अगर पूरा पावर प्ले देखोगे, kohli ने I think 5 से 6 बॉल सिर्फ खेला है, बॉल खेला ही नहीं भाई उन्होंने, बॉल खेला ही नहीं, पूरा फैफ डुप्लेसिस खेला है वहां पे। और उसके बाद अगर तुम उस हिसाब से देखोगे जिस तरीके से rcb स्टार्ट किया था, हमें लग रहा था कि 180 190 आज बन सकता है, हाई स्कोरिंग मुकाबला हो सकता है, क्योंकि पिच काफी अच्छा लग रहा था बैटिंग के लिए। बट वहीं पे आते हैं, मतलब ये देखो यार कमाल तो है, प्लेयर का टैलेंट तो है, बट टैलेंट सही जगह सही जगह पे होना चाहिए। आज Mustafizur Rahman csk में आए और csk फैंस के लिए बहुत बड़ी बात है। एसआर भाई congratulation, congratulation to all csk fans मेरे भाई। वहीं पे rcb का बोला जाए तो यार rcb अल्जरी जोसेफ भाई <laughs> समझ में नहीं आया भाई, इतने करोड़ दे के क्या हुआ, उतना कुछ समझ में नहीं आया। कैमरन ग्रीन, कैमरन ग्रीन जो काम कर दिया वो जोसेफ नहीं कर पाया भाई। पहले लाइक कर दो यार भाई लोग, जो भी लाइक नहीं किए हो जल्दी से लाइक कर दीजिए, सबका कमेंट लिया जाएगा। बट ये तो चूना लग गया लग रहा है rcb वालों को। मैंने पहले भी बोला था अल्जरी जोसेफ, इससे अच्छा फार्गुसन, मेरे को लगता है फार्गुसन को अगर ये लोग खिलाए काफी अच्छा करेगा। बट एक चीज देखा, मयंक डागर काफी अच्छा बॉलिंग कर रहा था। सो अगर देखा जाए यहाँ पे फैफ डुप्लेसिस को लेके, पहले शुरुआत फैफ ने काफी अच्छा किया, रजत पाटीदार बहुत ही बुरा फॉर्म के साथ चल रहा है, बट वहीं पे आते हैं यहाँ पे Mustafizur Rahman, आते ही पहले भाई फैफ को चलता किया। बट विराट वाला जो कैच लिया ना रचिन रविंद्रो ने भाई, वो अलग ही लेवल का। विराट का ही कैच लिया था ना आई थिंक भाई लोग, क्या बोलते हो, वो विराट का ही कैच था ना जो रचिन ने लिया। विराट kohli देखते हैं, यस भाई क्या कैच था यार वो, I think that is the catch of the match मेरे भाई। फैफ का लिया था, अरे ओ दोनों का ही लिया है, फैफ का कैच था, हाँ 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 फैफ का कैच था, अबे दोनों का ही लिया है, रचिन ने दोनों का कैच पकड़ा है, यही सीन है। और रचिन रविंद्र भाई साहब अगर csk के लिए बोला जाए, मतलब यार कॉनवे का एकदम सही रिप्लेसमेंट। रेनू मित्तल की तरफ से एक सुपर चैट, पहला सुपर चैट आ चुका है, हम पढ़ते हैं एक second. But what a player यार, रचिन रविंद्र दिखा दिया कि क्या एबिलिटी है उसमें, और जिस तरीके से वो शुरुआत किया है, भले आज 50-50 ना मारा हो, बट मैं आपको बताने वाला हूं अगले फैंटेसी टीम बोल लो या अगर इसको और सॉलिड थोड़ा पिच मिल जाए ना भाई, रचिन रविंद्र भाई कॉनवे का जगह खाने वाला है भाई। Thanks for the hundred. So RCB, Renu Mittal बोल रहे कि rcb ने लास्ट में बहुत प्रेडिक्टेबल बॉलिंग की है, थोड़ा बैट्समैन के माइंड से खेल ना, तुमने सही बोला, प्रेडिक्टेबल बॉलिंग तो एकदम परफेक्ट बोला, नहीं यहां पे ना माइंडसेट से हट गया वो लोग। एक टाइम में ना मैच जब डैरिल मिचेल आउट हुआ वहां से मैच को पकड़ना था, बट rcb कभी ये मैच को पकड़ ही नहीं पाया।
जो भी बैट्समैन आया, जिस तरीके से इन्होंने रन रेट को मेंटेन किया, अगर तुम देखोगे 10 ओवर में आई थिंक 100 फॉर 1 गए थे, तो ये रन रेट बहुत मैटर करता है। जब तुम्हारे ऊपर तुम प्रेशर डालते हो, विकेट के बाद तुम्हें प्रेशर डालना चाहिए। वहीं पे तुमने जो बोल रहे हो ना प्रेडिक्टेबल बॉल किया, एकदम बिल्कुल सही बोले हो, प्रेडिक्टेबल बॉल भी किया। और तुम अगर देखोगे rcb मतलब थोड़ा सा खुला छोड़ दिया था यार, मतलब हाँ ठीक है बना ले रन, ठीक है चलेगा, ऐसा कुछ सीन नहीं है। उस तरीके से खेल थोड़ा ऐसा मतलब पूरा निकल गया। कर्ण शर्मा को जब दो छक्के मारे डैरिल मिचेल अब जब आए ना बैटिंग में, मेरे हिसाब से वहीं से डैरिल मिचेल का जब विकेट गिरा वहां से थोड़ा खेल को पकड़ना चाहिए था। जैसा स्टार्ट चाहिए था वो हो चुका है। Rachin Ravindra another star boy in the making of CSK. सच बोलो यार, और रहाणे अभी भी उस फॉर्म में है, रहाणे भी अच्छा खेल रहा था। अगर देखा जाए चेन्नई के सारे बल्लेबाज को, सारे प्लेयर अच्छे फॉर्म में है भाई। ऋतुराज ने वो गलत शॉट खेला, वो बाहर का बॉल छेड़खानी किया, मैंने आपको पहले भी बोला था, कोई तो बोलो विवेक भाई ओपी, हमने क्या बोले थे rcb से ये साल दो प्लेयर सबसे ज्यादा विकेट लेने वाला है। वन क्या बोला था, यश दयाल, एंड सेकंड क्या बोला था, कर्ण शर्मा। भाई वही दोनों लिए हैं विकेट। उसके बाद कैमरन ग्रीन आके दो विकेट चटकाए हैं। दिनेश कार्तिक भी लाइक जिंदा हूं अच्छा हूं। और आपका क्या पॉइंट्स है मैंने देखा नहीं भाई, मैं देखता हूं पॉइंट। अलियोर भाई ग्रीन नहीं था ना, ग्रीन के लिए हम लोगों का थोड़ा सा आई थिंक वहां से घट गया मेरा पॉइंट, बट रहमान ने अकेला ही जिता दिया। kohli वाला कैच रिले का था जिसमें रहाणे और रचिन थे। हाँ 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 वही वाला सही बोले, वो वाला कैच भी खतरनाक था यार। विराट रचिन को स्लेज कर रहा था जब वो आउट हुआ। करे करे भाई यार, स्लेजिंग गेम में चलता है भाई। अल्टीमेटली चेन्नई ने बाजी मार दिया भाई। अब तुम स्लेजिंग करो कि फ्लेजिंग करो उससे कुछ फर्क नहीं पड़ता। और यहाँ पे kudos to CSK management for taking right player at the auction, बहुत सही पिक। मैं तो बोलूंगा डैरिल मिचेल भी काफी प्रॉमिसिंग दिखा, मैं आपको बता रहा हूं पहला मैच से मतलब <laughs> कोई भी आता है, और सच बताऊं तो सूट कर रहा है यार, योलो जर्सी डैरिल मिचेल पे सूट कर रहा है भाई। मैं आपको बोल रहा हूं ये काफी ताबड़तोड़ प्लेयर होने वाला है ये पूरा सीजन। पाटीदार डिसअपॉइंटेड नहीं है भाई, पाटीदार का फॉर्म कहाँ था? हम लोग जो रेगुलर cricket फॉलो करते हैं हमें पता है, टेस्ट मैच भी खेल के आ रहा है, कॉन्फिडेंस डाउन है बंदे का। पाटीदार से तो कोई उम्मीद हमको नहीं था भाई, सच बता रहा हूं। बट मुझे लग रहा है पर्सनली, ये मेरा पर्सनल ओपिनियन है, आप लोग भी बताना इसके regarding, I feel Cameron Green को इनको टॉप ऑर्डर में खिलाना चाहिए। कैसे भी करके आप इनको फर्स्ट डाउन या सेकंड डाउन में खिलाओ। मैक्सवेल के बाद आई थिंक कैमरन ग्रीन नया बॉल का प्लेयर है। मुंबई में भी जब था ना वो पीछे जब नीचे उतरता था वो रन नहीं मारा था भाई। फिर से जब उसने स्टार्टिंग में उतरा, ओपनिंग किया, पेल के रख दिया। वो वाला मैच याद है ना एसआरएच के साथ क्या मारा था।
तो भाई मेरे हिसाब से ग्रीन को इनको ऊपर प्रमोट करना चाहिए। Green is not a finisher. आप फिनिशर के रूप में दिनेश कार्तिक को खिलाओ, मैक्सवेल को नीचे भेजो, मैक्सवेल कर सकता है फिनिशिंग का काम, बट आप ग्रीन को अगर इतना नीचे खिलाओगे फिर ग्रीन अपना काम नहीं कर पाएगा। वहां पे मुझे लग रहा है सीन ऐसा हुआ थोड़ा सा, इससे थोड़ा सा I think RCB को सीख लेना चाहिए। और यश दयाल काफी अच्छा, हमने पहले भी बोला था यश दयाल अच्छा बॉलिंग करेगा, किया भी है। कर्ण शर्मा ने भी अच्छा बॉलिंग कर रहा था। देखा जाए तो पिच पिच में उतना मदद नहीं था, सच बता रहा हूं मैं आपको। अभी फ्रेश पिच था और ये पिच काफी ज्यादा बैटिंग फ्रेंडली था, तो उस पिच के अनुसार ये जो रन इन्होंने बनाए हैं तो ये रन काफी नहीं थे, सच बात तो ये है। 173 तो बनाए हैं, वो भी अनुज रावत। अनुज रावत को मैं मतलब आप लोग भी शायद शौक हुए होंगे अनुज रावत का बैटिंग देख के, क्या बोलते हो भाई लोग? पहले तो हम लोग सोचे ही नहीं थे कि अनुज रावत खेल सकता है इन द टीम. क्या भाई लोग, अनुज रावत खेला भी है और क्या बैटिंग किया है रे बंदे ने। वो जो एक सिक्स मारा मिड विकेट के ऊपर से, क्या शॉट था यार वो, बहुत बढ़िया शॉट मारा यार वो। दिनेश कार्तिक, ये दोनों अगर खेले तो आज मैच थोड़ा इंटरेस्टिंग हुआ, नहीं तो भाई कब का मैच खत्म हो जाता। dube काफी अच्छा फॉर्म में है। Chennai Super Kings look solid भाई, again look solid. Chennai Super Kings का मतलब बॉलिंग यूनिट ले लो, बैटिंग यूनिट ले लो, काफी सॉलिड दिखते हुए। मुझे ऐसा भी फील हो रहा है कि Rachin Ravindra hopefully in the future आपको दिखेंगे बॉलिंग करते हुए। केकेआर वर्सेस एसआरएच, 24 करोड़ वर्सेस 20 करोड़, यस सर, उसका ड्रीम टीम भी आने वाला है। और मैं सबका, आप लोगों का सबका चैट लूंगा एंड आप लोगों का क्वेश्चन का आंसर भी दूंगा। आप लोग बताइए इस मैच के रिलेटेड आप लोग क्या जानना चाहते हो। rcb का जर्सी लेकिन मस्त लग रहा था भाई, ये बात तो है यार, जो सच बात है, rcb का जर्सी काफी अच्छा लग रहा था। वैसे csk फैन थोड़ा लाइक फाइक वगैरह कर देना, सारे फैंस यार, हार जीत तो होता रहता है। rcb को फैफ डुप्लेसिस और कैमरन ग्रीन को ओपनिंग कराने चाहिए। नहीं नहीं नहीं, ओपनिंग काफी अच्छा है रेनू मित्तल, फैफ और kohli का जोड़ी is very good, but Green को इतना नीचे खिला के फायदा नहीं। मेरे को लगता है वो डिसीजन इनका गलत है। कोई भी पिच हो, चिन्नास्वामी में भी हो, मेरे को लगता है ग्रीन को इनको फर्स्ट डाउन खिलाना चाहिए। तुम लोग बताओ इस बारे में, तुम लोगों का क्या राय है? पाटीदार को तुम सेकंड डाउन पुश कर दो, बट कैमरन ग्रीन एक ऐसा प्लेयर है ना, हमने इसका खेल देखा है, जिस दिन इसका दिन रहा ना भाई, ये मिच मार्श टाइप का प्लेयर है भाई, मैं आपको बता रहा हूं, ये अकेला पेलेगा। मिच मार्श भी जैसे विकेट लेता है, ये भी विकेट लेके भी देगा, आपको रन भी बना के देगा।
तुषार देश पांडे, पांडे जी का तो लास्ट ईयर काफी अच्छा लक था भाई, लक के चलते विकेट मिले थे, सच बता रहा हूं। dhoni के अंडर कोई भी आता है, पांडे जी तो आए थे लास्ट ईयर, याद है, हर मैच में ड्रीम टीम भैया, दो विकेट हर मैच में। आज पांडे जी को लग रहा है लक चला गया अल्टीमेटली। 2023 उनके लिए अच्छा था, 24 उनके लिए अच्छा नहीं दिख रहा। मुझे लग रहा है यहाँ पे अनदर प्लेयर आने को दिख रहा है यहाँ पे, और वो प्लेयर मुझे लग रहा है शार्दुल ठाकुर बहुत जल्दी गेम में आने के लिए एकदम उत्सुक है भाई। रहमान का कटर देख के भाई यार, वो सब कटर मतलब साला ऐसे हाथ घुमाता है वो भाई। वो बोल्ड देखे जिसमें इसको बोल्ड किया भाई, क्या बॉल था यार, गजब बॉल था ब्रदर। वो जो बोल्ड किया कैमरन ग्रीन को यार, भाई भाई ये पिच उसको बहुत सूट करने वाला यार। और मुझे लग रहा है महेंद्र सिंह dhoni के अंडर, भाई महेंद्र सिंह dhoni के अंडर ही बोल रहा हूं, सच बताओ तो ऋतुराज नाम का कप्तान था भाई। मैंने पहले भी बोला है, आज का लाइव में भी बोला था, याद है हमने क्या बोला था चिल्ला चिल्ला के, ऋतुराज सिर्फ नाम का कप्तान है, टॉस करने आएंगे वो। अल्टीमेट कप्तान आपको दिखा है, ऋतुराज सर आएंगे, dhoni सर को बोलेंगे सर रहमान सर को क्या हम बॉलिंग दे? माही भाई अगर बोले ठीक है सर, क्या अगला हम डैरल मिचेल को उतार सकते हैं? ठीक है ठीक है भाई, मतलब माही भाई सब कुछ है, ऋतुराज नाम का है भाई, और देखा जाए तो सही बात है। I feel that's good. ये साल ऋतुराज को देखना चाहिए, महेंद्र सिंह dhoni क्या क्या करता है। अगले साल से तो आप ही करने वाले हो सर कारनामा। और क्या हालचाल? अरे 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 क्यूटेक्स क्रिस आज के दिन हो गए यहाँ पे ट्वेल्व मंथ। अरे अरे भाई सही दिन में, बहुत बढ़िया भाई लोग लाइक कर देना। और बताओ आप लोग एक एक करके सबका चैट लेते हैं और सबके साथ सबको आंसर भी मिलेगा। पहले आप लोग लाइक कर देना यार। आज से पोस्ट मैच लाइव स्टार्ट। ये तो मैंने पहले ही बोला था, कैप्टेंसी नहीं बल्कि फीस के बॉलिंग को पिच सूट करता है। यस यस यस, एकदम सही बोले। विदाउट रीजन किसी को क्रेडिट मत दो, बॉलर भी मेहनत किया है। Yes obviously obviously Mustafizur Rahman काफी अच्छा बॉलर है, बट आपका जो बॉल है ना वो हर पिच पे सूट नहीं करता। ये जो चिपक का पिच बोल लो, चिदम्बरम का जो पिच है ना, स्लो पिच पे आप अगर फास्ट पिच पे ऐसा कटर करोगे तो आप फंसा नहीं सकते, समझ पा रहे हो? तो रहमान सही जगह पे सही प्लेयर जब आ जाता है ना तो कारनामा यही करते हैं। अल्जरी नहीं लॉकी आना चाहिए, मुझे भी लगता है, मेरे को भी लगता है। हमने पहले भी बोला था यश दयाल खेलेगा, हमने जो जो बोला था, एक्चुअली मेरा जो प्लेइंग इलेवन था हमने समीर रिजवी को भी खिलाए थे, याद है हमने क्या बोला, समीर रिजवी आज खेलेगा, बट बेचारा को उतारने का मौका ही नहीं मिला यार।
अपने ग्रुप के ही कुछ लोग फीस को ओवररेटेड बोल रहे थे। अरे जिनको खेल के बारे में पता होगा आर्यन भाई, जो cricket को थोड़ा सा भी फॉलो करते हैं, वो ये सब बातें कभी नहीं करेंगे, समझ पा रहे हो? जिनको cricket अगर थोड़ा बहुत देखते हैं, जो लोग सिर्फ प्लेयर से जज करते हैं, अरे ये तो बांग्लादेशी है वो है, वैसा नहीं, प्लेयर के लिए रिस्पेक्ट है। मैंने तो ग्रुप में लिख दिया था जब पाटीदार आया कि India के लिए कुछ नहीं किया तो rcb के लिए क्या करेगा। RCB got momentum when Mitchell and Dube struggle, but Joseph and Siraj bowled too much wide and overthrow. हाँ यार सच बताऊं तो यार मैंने पहले भी बोला यार, मुझे एक बात समझ में नहीं आ रहा, अल्जरी जोसेफ, अभी भी मैं बोल रहा हूं rcb को, अल्जरी जोसेफ के आप इतना पैसा क्यों खर्चे यार, इतने अच्छे अच्छे बॉलर थे, मुझे ये बात अभी भी समझ में नहीं आ रहा यार। इतने करोड़ रुपए कितने में बिका था अल्जरी? चौदह तो डेरेल मिचेल का था, अल्जरी कितने में बेच के? बारह ना, बारह पता नहीं भाई। और यहां पे अगर ऐसा मार खा रहा है वो, तो वहां पे क्या ही कर लेगा यार चिन्नस्वामी में। अच्छा कोई, मुझे लगता है यार देखो स्पिन डिपार्टमेंट में मयंक डागर काफी अच्छा, मुझे काफी अच्छा लगा, मयंक डागर काफी अच्छे लय में दिखे। अच्छा कोई पेसर लेना था ना यार, मुझे तो लगता है रीस टॉपली इससे अच्छा कर सकता है। अगर आपके पास दो लेफ्ट आर्मर हो तो मुझे लगता है ये उससे अच्छा होगा। क्या बोलते हो भाई लोग? Reece Topley is a very good bowler, I think Reece Topley खिला लो आप, लॉकी फर्गूसन खिला लो, इन दोनों में से किसी एक को खिला लो भाई। मैक्सी का मोए मोए हो गया और अल्जरी का एक इनिंग्स का हाईलाइट देख कर लिया है, क्या पता नहीं। <laughs> ओ, देशपांडे जब वाइड डाल रहा था, इरफान बोला कि तू डालता रहे वाइड चलेगा, लेकिन अपना प्लान चेंज मत करना क्योंकि बैट्समैन को लगेगा तू डर गया। <laughs> अरे अरे भाई, अरे भाई उस टाइम में तो अलग ही हो रहा है। दिनेश बोल रहे हो साला वाइड दे, फिर से हुआ, मतलब ऐसा खेल, ऐसा अंपायर का कोई इज्जत ही नहीं है यार। वीरू वहां पे बोल रहे हैं हमारा डिसीजन का कोई वैल्यू ही नहीं है, हम साला वाइड देते हैं, ये रिव्यू ले लेते हैं, कुछ भी हो रहा है भाई, दो लगातार वाइड के लिए हो रहा है। बट कैमरन ग्रीन बहुत ज्यादा इंप्रेस किया है। अगर देखा जाए इस मैच में अगर कोई जान डाला है तो सच बता रहा हूं, his name is Cameron Green. Cameron Green बहुत सटीक बॉलिंग किया है एज पर द एकदम प्रॉपर प्लान के साथ। मुझे लग रहा है dube को भी वो फंसा लेता, dube का थोड़ा सा यहाँ पे बोलूंगा कि लक का साथ मिल गया, इसीलिए dube को यहाँ पे थोड़ा सा तो बोलता है कि अरे ठीक है भैया हमने तो बाजी मार दिया।
तो यहाँ पे dube को आप देखोगे तो dube काफी ज्यादा स्ट्रगल करता है बाउंसर से, और आज भी कर रहा था यहाँ पे। और भाई लोग साथ ही साथ आप लोग लाइक को जल्दी से जल्दी लाइक भी कर देना। और आप लोगों का क्या कहना है? विवेक भाई, आपने आज दिन के स्ट्रीम में बोला था कि टॉस जीतकर और बैटिंग फर्स्ट लोगे तो एडवांटेज, लेकिन भाई वो हाँ बट यार देखो नया पिच के हिसाब से बोले थे ऋषभ भाई। ऋषभ भाई बैटिंग में आपको दो भाई इस पिच पे बैटिंग फ्रेंडली था। फैब जिस तरीके से खेल रहा था यहाँ पे आउटस्टैंडिंग बॉलिंग किया गया है, बात को समझिए। अगर वहां से 173 हो सकता है, बात को समझो, उस जगह से अगर 173 हो सकता है तो अगर इस पिच पे फैफ या कैमरन ग्रीन या kohli अगर टिक जाता सही से तो कितना रन होता, आप सोचो। सब दोस्त जाता है Rajat and Maxwell and Joseph को। हम्म रचिन रविंद्र आपको कैसा लगा? सच बताऊं तो रचिन रविंद्र तो भाई मतलब जब से लाइमलाइट में आया है बंदे का आ, मतलब बैटिंग बहुत अच्छा है, technically very good player, technically sound player है, और इसे गैप में खेलना आता है यार, और इसका बैकफुट बहुत स्ट्रांग है रचिन रविंद्र का। मुझे तो लग रहा है एकदम csk का लक बहुत बढ़िया है यार, मतलब हम लोग का ऐसे नहीं आता, मतलब मतलब कॉनवे गया, मतलब कॉनवे का रिप्लेसमेंट कौन आया, उसका भाई <laughs> जिसके साथ ओपनिंग करता है वही आ गया भाई। ठीक है कॉनवे नहीं है, ठीक है ठीक है, हम दूसरे ओपनर को भेज देते हैं। मतलब अलग ही भाई, अलग ही सीन है यार। और ये प्लेयर 1.8 करोड़ में बिका है, मारेगा मारेगा, मैंने देख लिया भाई। आज आज के बाद अभी मैं बता रहा हूं, रिकॉर्डिंग करके रख लो, मैं कुछ बातें बोलता हूं ना। रचिन रविंद्र का ये सीजन बहुत बढ़िया होने वाला है, मैं आपको बता रहा हूं, बहुत बढ़िया होने वाला है। ये तो बस शुरुआत है, ये बंदा बड़ा बड़ा रन मारेगा, मैं आपको बता रहा हूं, लिख के ले लो। मिड विकेट पे फील्डर नहीं था। हम्म यश दयाल ने अच्छा किया, ऋतु का यश दयाल अच्छा बॉलर है, मैं क्यों नहीं बोल रहा हूं, लोग यश दयाल को जानते नहीं थे। आज रिंकू को भी कोई नहीं जानता था, रिंकू ने उस मैच में पांच छक्के मारे तो रिंकू को लोग जानना, अच्छा एक बंदा आया है, पता है दोस्त लोगों में बात हो रहा है, उसने पांच छक्के मारे, किस बॉलर को मारे? यश दयाल को। लोग इससे बदनाम हुए हैं। स्टुअर्ट ब्रॉड को छह छक्के मारे थे, बट स्टुअर्ट ब्रॉड ने उसके बाद जो किया वो नहीं देखता। हमने यश दयाल का अच्छा चीज देखा है। आप लिखो यश दयाल गुजरात टाइटंस 2022, देखो कितना विकेट लिया है ओपनिंग में। वो पावर प्ले का बॉलर है, वो डेथ बॉलर नहीं है। लोग इसी से जज करते हैं यहाँ पे, और हमने उसका खेल देखा है, मैं आपको बता रहा हूं उसका लाइन लेंथ बहुत अच्छा है, और आज उसको स्विंग नहीं मिला। मैं आपको बता रहा हूं जिस दिन उसको स्विंग मिलेगा वो मौज कर देगा। 2022 में लगातार हर मैच में दो दो करके विकेट था उसका गुजरात टाइटंस में।
हाँ देखो, टॉस जीत के बैटिंग लेना, आई थिंक मुझे लगता है यहाँ पे उसने फैफ ने उस हिसाब से नहीं किया। तुमको टॉस जीत के जो नया पिच है, अगर पिच का कंडीशन देखोगे उस हिसाब से उन्होंने सही किया फैसला। बहुत लोग बोल रहे हैं कि आज मतलब तुम लोग सोच रहे हो कि आज चेज हो गया, इसका मतलब कि ये फिर बैटिंग लेना गलत है। नहीं भाई, बैटिंग लेना गलत नहीं था, rcb हगा है बैटिंग में। आज अगर ये 200 प्लस रन होता तो फिर ये मैच चेंज हो सकता था। मुस्तफिजुर ने बेहतरीन बॉलिंग किया, ये मानना पड़ेगा ना। चार विकेट अगर एक बॉलर निकाल देता है, वो भी एक ओवर चार बॉल में, बात को समझो, एक ओवर चार बॉल में उसका चार विकेट था, तो आधा अगर बैटिंग खत्म हो गया तो सामने वाले मिडिल ऑर्डर को तो टुक कर खेलना पड़ेगा ना। भैया मैंने लेफ्ट हैंडेड देख के मैक्सवेल को कप्तान बनाया, उसे बॉलिंग ही नहीं मिली, मैंने तो इसीलिए मैक्सवेल को नहीं बनाया था। अरे csk खुद के आगे, भाई लोग प्लीज एक सेकंड, जो भी भाई नए आए हो यार लाइक सब्सक्राइब थोड़ा कर दो, हम लोग रेगुलर पोस्ट मैच करने वाले हैं। और अगर आप लोगों का कोई सजेशन हो तो जरूर बताना कि विवेक भाई आप ये चेंज कर सकते हो, आप थोड़ा थंबनेल में ये कर सकते हो, ये कर सकते हो, अगर कोई आपका सजेशन हो तो जरूर बताना, ठीक है। और आर्यन भाई का मैं मैसेज पढ़ रहे थे, आर्यन भाई ने लिखा है यहाँ पे कि अरे csk खुद खुद आगे के मैचेस में यहाँ बैटिंग फर्स्ट करेगा, देखना। वही बात है यार, लोग समझते हैं कि एक मैच का रिजल्ट हुआ ये तो आई थिंक फिर वही गलत हुआ, मतलब फैफ ने फिर गलती कर दिया। नहीं भाई, ऐसा नहीं होता यार। अरे सीधा मैच है, पाटीदार को बाहर करो और ग्रीन को नंबर तीन कर दो। नहीं, ये भी तो गलत मैच है, फिर नंबर तीन वाला प्लेयर कौन होगा? पाटीदार ने तो अच्छा खेला है ब्रदर, पाटीदार का तो चोट के बावजूद वो बाहर चला गया था, पाटीदार ने तो अच्छा किया है। मैं बता रहा हूं प्लेयर सही जगह पे नहीं खेल रहे। अब पाटीदार को तुम तीन से चार कर सकते हो, बट मैं आपको बता रहा हूं ग्रीन अगर इस पोजीशन में खेला, मेरा बात अब लिख के ले लो, मैं आपको बता रहा हूं लिख के ले लो, ग्रीन से पूरे सीजन में आपको ज्यादा रन नहीं देखने को मिलेगा। ग्रीन का ये पोजीशन है ही नहीं। और सबसे बड़ी बात आप देख सकते हो पिछला सीजन मुंबई ने ट्राई किया था ये चीज, मुंबई ने ट्राई किया था, मुंबई में फर्स्ट डाउन खेल रहा था, अच्छा रन मार रहा था, इसको नीचे फिनिशर के रूप में खिलाए, पूरा हक दिया उसने, फिर से ऊपर खिलाया, फिर से सेंचुरी मार दिया। याद करो, ग्रीन को फिनिशर के रूप में नहीं खिलाना चाहिए, मैक्सवेल को फिनिशर करो, दिनेश कार्तिक एंड मैक्सवेल पे वो रोल दो।
RtxVivek भाई बोल रहे हैं आज अजिंक्य रहाणे ने जो सिक्स मारा यश दयाल को, यार pure class, pure class, pure timing. देखो मैंने एक चीज नोटिस किया, अगर तुम रेनू मित्तल तुम लोग भी नोटिस करोगे, यश दयाल का जो लाइन लेंथ है ना, एक्स्ट्रा बाउंस मिलता है उसको। तो अगर आप इसको बैकफुट में पहले से रेडी रहोगे, पिक कर लोगे, तो आपको खेलने का आसानी होगा। ऋतुराज भी जो आउट हुआ वो ज्यादा एक्स्ट्रा बाउंस था, पहला बॉल तो वो बॉल को छेड़खानी नहीं करना था, बहुत बाहर का बॉल था, उसके साथ देखना एक्स्ट्रा बाउंस भी मिला था उस बॉल में। डोंट यू थिंक ग्रीन को ओपन करवा के kohli को फर्स्ट डाउन आना चाहिए? ये भी पॉसिबल है ब्रदर। रेनू ने ये बात बोला, ये एक्चुअली सही बात है। मैं आपको बता रहा हूं ग्रीन काफी अच्छा ओपनर हो सकता है, इन द चिन्नास्वामी तो बहुत बढ़िया रिकॉर्ड कर सकता वो। kohli कहीं पे भी खिला लो यार, किंग किंग को क्या फर्क पड़ता है, किंग को फर्स्ट डाउन खिला लो। दीपक चाहर अच्छे फॉर्म में लग रहा था, बट ना दीपक चाहर देखो स्टार्टिंग में देखोगे तो उतना अच्छा फॉर्म में नहीं दिखा जीशान भाई, जिस तरीके का लास्ट फाइनल भी खेला था उसने, उस तरीके का फॉर्म में नहीं दिखा मेरे को तो। Jaddu white ball batting form कैसा लगा? थोड़ा टाइम लिया, मतलब जडेजा खेल लेता है रे csk के लिए, ये बात मुझे समझ में नहीं आता यार। जड्डू भाई का मैंने एक चीज नोटिस किया, मतलब लास्ट 2023 के बाद अगर देखोगे इन द वर्ल्ड कप 2023 चेन्नई के लिए सबसे ज्यादा जिसने विकेट चटकाया आई थिंक रविंद्र जडेजा ही होगा, और रन भी मारे उन्होंने। काफी भाई आए हैं आफ्टर ए लॉन्ग टाइम, 15 मंथ से मेंबर। तो यहां पे भाई जडेजा तुम देखोगे उसके बाद पूरा डाउनफॉल गया था उसका, वर्ल्ड कप में ना रन बनाए, कहीं पे भी रन नहीं बना पा रहा, फिर अचानक से आके देखो csk में फिर से जल पड़ रही है। csk में अच्छा खेलता है। अरे बता दो ना यार, बोलो बोलो बोलो, मैं सबका क्वेश्चन ले रहा हूं यार भाई लोग, आप लोग बताओ क्या लिखना है। रजत और मैक्सवेल रन्स नहीं मारा इसीलिए रन शॉर्ट हो गया। हम्म, अगर इस पिच पे मैक्सवेल टिक जाता तो आप सोच रहे हो कितना रन मारता भाई। रजत को लेके मेरे को थोड़ा सा मैं बता रहा हूं, उतना मेरे को उम्मीद नहीं था, बट मैं आपको ये बता रहा हूं मैक्सवेल का इस ग्राउंड में काफी अच्छा रिकॉर्ड है। चिदम्बरम में मैक्सवेल का आई थिंक रिकॉर्ड काफी अच्छा है और अच्छा खेला भी है इस, इस ग्राउंड में। एक्चुअली इस ग्राउंड में दो प्लेयर का काफी ज्यादा अच्छा रिकॉर्ड है, हमने पहले भी बोला था, ग्लेन मैक्सवेल का और शिवम dube का। कौन बोल रहा था कि रचिन का टी ट्वेंटी अच्छा नहीं? अरे अरे अरे, सिराज का दिन नहीं था आज। अजहर भाई कैसी हो, वेलकम.
रचिन रविंद्र भाई अलग ही फॉर्म में दिखे रे, मुझे तो लग रहा है यार। देखो बात यह है, रचिन रविंद्र आज चिदम्बरम का पिच, जो चीपक का पिच है, यहाँ पे तो स्लो पिच है, अगर ये फास्ट ट्रैक पे खेला ना काफी, मुझे लग रहा है और रन मार सकता है ये, सच बता रहा हूं भाई लोग। लाइक कर देना, let's go for the 200 likes, 200 like कर देना। India के लिए हाईएस्ट विकेट लिया था 66 जड्डू प्रीवियस ईयर। हाँ वही मैं बोला था। अरे India के लिए नहीं बोल रहा हूं, India के लिए रनों का बात कर रहे हैं, बॉलिंग का नहीं बात कर रहे हैं, बात को समझो। बॉलिंग में तो जडेजा कभी डाउन हुआ ही नहीं, वर्ल्ड कप में भी तो देख लो, हाईएस्ट विकेट टेकर लिस्ट में है वो। बैटिंग का बता रहा हूं, जडेजा का बैटिंग डाउन हुआ था। Rahane well played, yes. ए समीर रिजवी को यार एक बात समझ में नहीं आया यार, समीर रिजवी को ये लोग कहाँ पे खिलाने वाले हैं? अंबती रायडू का जगह तो वो नहीं है यार, यार अंबती रायडू का वो जगह तो नहीं था यार। समीर रिजवी तो भाई इसको तो फिनिशर रूप में खिला रहा है यार ये लोग। खास बॉलिंग नहीं कर रहा था दीपक चहार, वो तो मैक्सवेल ने खराब शॉट खेला। यस यस भाई, यार वही बात है भाई, दीपक चहार ने आज उतना अच्छा बॉलिंग नहीं किया, मैं आपको बता रहा हूं। मैक्सवेल ने चिकी शॉट किया, कैच प्रैक्टिस कराया कि dhoni भाई आप आए हो थोड़ा कैच प्रैक्टिस कराते हैं, आपने प्रैक्टिस किया था ना, देख रहा था कि dhoni कैच पकड़ पाएगा कि नहीं। भाई अगर ग्रीन को बीमारी है फिर भी खेल रहा है, हम्म सही बात है यार। The main reason CSK won is CSK middle order. CSK middle order में नहीं भाई, csk का हर प्लेयर फॉर्म में है। आज अगर कोई जीता है csk में, देखो भाई मैं आपको बता रहा हूं, आज का तो क्रेडिट 90% क्रेडिट आपको देना पड़ेगा यहाँ पे Mustafizur Rahman को। इतना अच्छा बैटिंग फ्रेंडली पिच पे अगर कोई इतना कमाल कर देता है, आज कोई भी बोलो 70 से 80% क्रेडिट तो Mustafizur Rahman का यार। वहां पे अगर वो 4 विकेट नहीं गिरता, मैं आज बहुत लोगों का पिक्चर डाल सकता था, मैं डालने का तो भाई मैं अपना जडेजा और dube का भी विनिंग पिक्चर डाल सकता था, मैंने Mustafizur Rahman का ही क्यों डाला? kohli हाथ मिला रहा है, kohli को भी पता है क्या बॉलिंग किया उसने भाई, वही गेम चेंजर है आज। एक ओवर 4 बॉल में 4 विकेट लेके जब सामने वाले टीम का तुम मोमेंटम शिफ्ट कर देते हो ना, डब्ल्यूपीएल फाइनल का सोचो, पूरा सेम सिचुएशन हुआ यहाँ पे, डब्ल्यूपीएल फाइनल का सोचो, वहां पे rcb ने ये चीज किया था, मॉलिनेक्स आता है और सीधा डीसी का 3 विकेट गिरा देता है। मोमेंटम शिफ्ट एक मैटर करता है। rcb के rcb के पास मोमेंटम था, पूरा शिफ्ट होके csk के पास आ गया वहां पे, नहीं तो आज 200 200 बन जाता भाई। गुड आलियर भाई, गुड गुड पिक।
बट ग्रीन से बैटिंग का उम्मीद मत रखो, मैं आपको बता रहा हूं। ग्रीन अगर रन मार दिया मिडिल ऑर्डर में, चिन्नास्वामी में मार सकता है, फिर भी मैं बता रहा हूं चिन्नास्वामी में तो कोई भी रन मार देगा भाई। बट चिन्नास्वामी के अलावा rcb का अगला मैच कहां पे है बताना rcb फैंस, rcb का अगला मैच किसके साथ है और कहां पे है? विवेक भाई समीर रिजवी को फिनिशिंग रोल देना ठीक रहेगा? I don't think so यार, मैंने अभी तक उसका उतने तरीके से खेल नहीं देखा, बट फिनिशर पता नहीं यार, माही भाई के अंडर तो कोई भी किंग हो जाता है यार, तुम क्या ही बोलोगे यार। महेंद्र सिंह dhoni कुछ भी करता है ठीक है भाई, तथास्तु यार। विराट का कैच गेम चेंजर था और kohli का स्लो खेलने का रीजन विकेट था। आ, हाँ मैं एक सेकंड पढ़ रहा हूँ भाई, मैंने सॉरी ये राज मैं आपका मिस नहीं किया था। आ, विराट का, हाँ यार सच में देखो बात ये है ना, विराट विराट को सबको पता है एराज भाई, विराट स्टार्टिंग स्लो करता है बट उसके बाद वो सीधा लोगों का गियर कैसे चेंज होता है, फर्स्ट सेकंड थर्ड। kohli का ऐसे गियर नहीं चेंज होता, kohli फर्स्ट सेकंड थर्ड करता है, थर्ड के बाद वो सीधा सिक्स पे जाता है और वहां से जो वो अप जाता है फिर रुकता नहीं है। तो एकदम सही जगह पे kohli का विकेट आया। अगर kohli टिक जाता वहां पे ना, सबको पता है कि kohli बारह इनिंग्स खेल के ही जाता आज, और ग्राउंड अच्छा था, बैटिंग फ्रेंडली पिच था ये, मैं आपको बता रहा हूं, यहां पे रन आएगा। csk में बस एक चेंज का जरूरत है, देश पांडे एंड शार्दुल। और ओवरऑल कैसा लगा आपको csk आज? मुझे काफी अच्छा लगा। मुझे लगता है इन फ्यूचर आपने जो बात बोला, I feel आप देश पांडे के जगह मुकेश चौधरी को लाओ या तो आप शार्दुल ठाकुर को लाओ, क्या बोलते हो? Mukesh Choudhary is another option. Aryan भाई आपके पास दो दो लेफ्ट आर्मर हो जाएगा फिर। मुकेश चौधरी के पास भी ऑप्शन है, उसको भूलो मत भाई। अगर ग्रीन को पाटीदार के जगह डाले तो फिर मुझे लगता है सही होगा। ऋषभ I agree brother, मैं तो यही बोल रहा हूं। और कुछ लोग कह रहे हैं कि kohli ने स्लो खेला, जेलस पीपल, उन्हें बोलो ना थोड़ा सा, जो लोग कह रहे हैं उन्हें थोड़ा बोलो ना भाई तू थोड़ा खेल देगा cricket. हाँ भाई, कुछ लोग तो फ्रंट फुट का भी ज्ञान देते हैं, कौन सा वाला आगे करे <laughs> कौन सा वाला, ये kohli को ज्ञान देते, तू ही खेल ले भाई 140 का बॉल एक दिन जाके, भाई तू ज्ञान दे रहा है kohli को वहां पे स्लो पिच स्लो खेलना। वाह, सिचुएशन के हिसाब से खेला जाता है। अगर कोई तुम्हारा पार्टनर अच्छे तरीके से खेल रहा है तो तुम वहां पे टाइम ले सकते हो। kohli ने पावर प्ले में, पावर प्ले एक बूस्ट देता है इंसान को, ओपनर को पावर प्ले एक बूस्ट देता है, मानते हो कि नहीं मानते हो पहले ये बताओ।
पहले आप लोग ये बताओ, जिन लोगों को मेरा, मैं अपने ऑडियंस को पॉजिटिविटी दूंगा और मैं अपने ऑडियंस को नॉलेज दूंगा भाई। मुझे पता है मेरे ऑडियंस मूर्ख नहीं है, जितने भी ऑडियंस है हमारा। ये बताओ, वीके अपना टी ट्वेंटी इंटेंट दिखाने का ट्राई करा है पर किस्मत। बात ये है, हाँ तो बात ये है कि अगर तुम पावर प्ले में बॉल ही ना खेलो भाई, फैफ ने तो पूरा पावर प्ले खेला भाई, kohli ने बॉल कहां खेला भाई, kohli ने बॉल कहां खेला, फैफ ने तो पूरा बॉल खेल लिया। अब बंदे को अगर वहां पे मोमेंटम ना मिले तो बंदा गियर शिफ्ट कब करेगा? फील्ड तो खुल गया भाई छह ओवर के बाद। अली और भाई थैंक्स फॉर द फोर्टी. विराट ने जो सिक्स मारा ना आज ठीक साना को, उसके बारे में बात करो यार। विराट काफी अच्छा खेल रहा था, मैं तो आपको बता रहा हूं। जो लोग बोल रहे हैं स्लो खेल रहा था, उन्हें कुछ घंटा पता नहीं है उसका ओपोनेंट। अगर उसके साथ जो पार्टनर खेल रहा है फैफ डुप्लेसिस, वो अगर उस गियर में खेल रहा है तो साला वो काहे मारेगा? लौड़ा कुछ खेले हो कभी cricket? पहले देख, गजब है यार। अली और भाई थैंक्स फॉर द फोर्टी. वीके अपना टी आपका पढ़ लिया, हाँ चलो इसका मैसेज मैंने पढ़ लिया। प्रॉब्लम यहां पे ये था, आज के पिच में मैक्सवेल अगर चलता यहां से तो आई थिंक ये रन फिर 200 प्लस हो सकता था। स्कोर काफी कम था, पिच के हिसाब से जो स्कोर बना था वो काफी कम था, ये है एक्चुअल बात। यहां पे ना बैटिंग फर्स्ट का दिक्कत है ना बॉलिंग फर्स्ट का दिक्कत है। वो आप अगर रिकॉर्ड के हिसाब से देखोगे तब तो कुछ भी हो सकता है यार, रिकॉर्ड के हिसाब से तो चेज में ही जीतता है। बट फैफ ने जो डिसीजन लिया था एज पर द पिच लिया था भाई। मैं आपको बता रहा हूं, चेन्नई सुपर किंग्स भी अगर आज टॉस जीतता तो चेन्नई भी बैटिंग ही लेता आज। अगला अगला चैट पढ़ते हैं भाई लोग, लाइक कर देना आप अगर आपने लाइक नहीं किया। वैसे हमारा जो ये पोस्ट मैच लाइव रहेगा, हम लोग कितने कितने घंटे के लिए करें आप लोग ये भी बताना, क्योंकि 12 बजे हम लोग आ रहे हैं। आप लोग कितने बजे तक जगते हो, कितने बजे तक करना चाहिए, आप लोगों का क्वेश्चन आंसर कर दिए फिर हम चले जाएंगे। जो भी बोलो दादा भाई, we will miss Mahi Virat bonding. क्यों माही, आज ही तो बॉन्डिंग दिखा आपको, आपने नहीं देखा? महेंद्र सिंह धोनी के साथ उन्होंने बात किया, माही भाई के साथ। यही तो सीन है यार, ipl में हम लोग तो यही देखना चाहते हैं, माही विराट एक साथ। ओके टू घंटा बोल रहे हो, ओके चलो। csk के लिए एक टफ डिसीजन रहेगा आगे, बिकॉज पथिराना आने वाला है, उसका मैनेजर ट्वीट किया है फिट वो। हाँ आर्यन भाई एक सेकेंड, csk के लिए एक टफ डिसीजन रहेगा आगे बिकॉज पथिराना आने वाला है, उसका मैनेजर ट्वीट किया, मतलब पथिराना आने वाला है भाई। पथिराना और Mustafizur Rahman अगर दोनों एक साथ खेले इकट्ठे, फिर csk का डेथ बॉलिंग समझ पा रहे हो?
भाई ये तो डेंजरस हो जाएगा कुछ, भाई ये तो फिर डेंजर हो जाएगा, फिर बैठाएगा किसको यार। बट प्रॉब्लम ये है फिर ठीकसाना को आपको बैठाना पड़ेगा, आप ठीकसाना को भी बैठा नहीं सकते। किंग नेक्स्ट मैच में कमबैक करेगा पावर प्ले में, जरूर यार, he is name is king sir, जरूर किंग का तो कमबैक होने वाला ही सर। किंग कहाँ रुके रहता है। वैसे मैंने एक बार आप लोगों से पूछना ही भूल गया, मेरा साउंड पिक्चर सब सही आ रहा था ना? पिक्चर तो हमें दिख रहा है, साउंड वगैरह सब सही है ना? बट फीस को बस मैं तक मई तक ही एनओसी है बांग्लादेश से। अच्छा, कल केकेआर वर्सेस एसआरएच का इलेवन बोल दो, अभी बोलते कि लास्ट में बोले आयुष्मान भाई। वैसे हम कल खेलने वाले ये मैच दोपहर को, हम तो कल ये मैच खेलेंगे बारह बजे। कावी भाई कैसी हो brother, after a long time. भाई लोग हम लोग पूरा पोस्ट मैच लाइव करने वाले हैं, पूरा ipl पूरा सीजन, आफ्टर द मैच जो भी क्वारी हो कुछ भी हो आना मेरे साथ बात करना। एक घंटा डेढ़ घंटा हम लोग पोस्ट मैच लाइव करने वाले हैं आज से, और ये कंटिन्यू रहेगा। मैंने ipl 2024 से स्टार्ट किया क्योंकि लोगों को अच्छा लगता है इसीलिए। आज तो मजा आ गया। अरे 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 बनी सिराज का बताओ लाइन लेंथ। आ, सिराज का लाइन लेंथ बताए तो मैं आपको बता रहा हूं, सिराज का इसमें देखा जाए अगर तुम सिराज का देखोगे लाइन लेंथ तो ठीक ही था, बट ये पिच में ना पेस को थोड़ा सा मतलब मदद है, मतलब आ, मतलब मदद है मींस इन द बैटिंग, बल्ले पे अच्छे तरीके से बॉल आ रहा था। इन द सेकेंड इनिंग्स अगर आप देखोगे काफी अच्छे तरीके से खेला जा रहा था। तो अगर बल्ले पे बॉल अच्छे तरीके से आता है, ये टिपिकल चिदम्बरम पिच नहीं था आज जहां पे पिच बिहेव करता है स्लो सेकेंड इनिंग्स में, वैसा नहीं था आज। ये पिच आपको दिखेगा फर्स्ट हाफ में भी जैसा था, सेकेंड हाफ में भी वैसा ही रिएक्ट किया। तो यहां पे बैट्समैन लोगों को काफी अच्छा लग रहा था, बैट पे बॉल आ रहा था, इसी तरीके से रन बनाए। तो हुआ नहीं यार सिराज को बॉलर के लिए। भाई देखो आज के मैच में पेसर के लिए उतना कुछ था नहीं, Mustafizur Rahman कटर से काम किया है सर, पेसर वाला आज उतना पिच में था नहीं, इसीलिए देखना अल्जरी जोसेफ को भी उतना मौका मतलब कुछ कर नहीं पाया। ग्रीन ने तो बाउंसर में फंसाया था। ब्रो क्या तुषार देशपांडे की जगह से शार्दुल ठाकुर को खिला सकते हैं? यस, मेरे पास तो दो ऑप्शन है पांडे जी गेमर, मैं आपको दो बता रहा हूं। तुषार देशपांडे की जगह मैं आपको दो ऑप्शन दे रहा हूं। एक तो है आपके पास मुकेश चौधरी, आप उसको खिला सकते हो। अगर मुकेश चौधरी आपको नहीं चाहते हो खिलाना, मुकेश चौधरी खिलाने का फायदा देखो, आपके पास फिर दो लेफ्ट आर्मर हो जाएगा, एक आपके पास Mustafizur Rahman है, आपके पास एक मुकेश चौधरी है। Then Deepak Chahar and Mukesh Choudhary दोनों पावर प्ले में स्टार्ट किया, फिर आप Mustafizur Rahman को आफ्टर पावर प्ले इंट्रोड्यूस कर सकते हो, ये एक ऑप्शन है। नहीं तो शार्दुल ठाकुर भी ऑप्शन है।
आप सही बोले, rcb के लिए फार्गुसन आज ज्यादा अच्छा करता। हाँ, क्योंकि अगर आप आज आज का पिच देखोगे आर्यन भाई, स्पेशली अगर आप आज का पिच देखोगे, आज का पिच में ना बाउंस ज्यादा था भाई लोग, बाउंस काफी ज्यादा अच्छा था। तो यहाँ पे आई थिंक जोसेफ से अच्छा फार्गुसन करता। जोसेफ भी बाउंस देखो, जोसेफ भी लंबे चौड़ के हैं, बट फार्गुसन का लाइन लेंथ काफी अच्छा है। वेरिएशन भी तो इंपॉर्टेंट है सर। रीस टॉपली भी एक अच्छा ऑप्शन है rcb के लिए, देखना पड़ेगा कि रीस टॉपली को कब लाता है। बाय the way एक बार मैं भूल गया, अगर आप लोग भी फैंटेसी cricket खेलते हो तो आज मेरे टीम में Mustafizur Rahman था, आप जरूर चेकआउट करना हमारा Telegram चैनल, 1900 मेंबर है और दो, 2000 कर दो, आज ही 2000 कर दो। और इस साल हम बहुत कमाने वाले हैं, ठीक है। तो अगर आपको कमाना है तो ज्वाइन कर लो सर। और फैंटेसी के ऊपर एक वीडियो भी बनाया है कि कहाँ पे इन्वेस्ट करना है। मूर्ख लोग खेलते हैं ग्रैंड लीग, कभी नहीं कुछ एक करोड़ एक करोड़ कुछ नहीं मिलने वाला। कैसे पैसा कमाना है उसके रिगार्डिंग भी हमने बताया है। अगर आपको इंटरेस्ट है फैंटेसी cricket में, अगर आपको उतना इंटरेस्ट नहीं है सर हम ये सब नहीं खेलते, हमको नहीं करना, फिर भी आप ज्वाइन कर सकते हो Telegram, आपको पता लगेगा कि विवेक भाई क्या प्रेडिक्शन दे रहे हैं मैच का। भाई ऋतुराज को तो बस डमी कैप्टन बना के रह गया। <laughs> अरे भाई सिर्फ सारे लोग मजे लिए भाई, सारे लोग कमेंटेटर लोग भी मजे ले रहे हैं भाई। आकाश चोपड़ा ले लो, सुरेश रैना ले लो, सब बोल रहे हैं भाई हाँ दिख तो माही भाई रहा है कप्तान, ऐसा बोल रहे हैं वो लोग। अरे भाई यही होने वाला है, हमने पहले भी बोला यार। महेंद्र सिंह dhoni बस चाहता ही कि अपना लेगेसी जब वो छोड़े उससे पहले सारा चीज सही रहे। अगले साल ऋतुराज ही करेगा sir. Say about Mustafizur Rahman, already बहुत कुछ कह दिए हैं, और क्या कहना चाहते यार। He is truly game changer brother in today's match. But मैं आपको बता रहा हूं लास्ट के जो दो साल था ना, दिल्ली इसको सही से यूज नहीं, पता नहीं दिल्ली सही से यूज क्यों नहीं कर पाते यार प्लेयर को। और एक और बात भी देखा जाए तो यहाँ पे Mustafizur Rahman का जो बॉलिंग है, जो कटर है, सही जगह पे आ चुका है सर। वो वो csk में ही चलागा भैया। लास्ट ईयर जब चला था, एक बार चला था, वो था एसआरएच में। तो अगर आपका बॉलिंग स्पेशलिटी है कटर और आप अगर सही जगह पे आ जाते हो, मैंने एक और प्लेयर भी बोला इस साल, नजर रखना उस प्लेयर पे, हर्षल पटेल। अब तो पता नहीं नया पंजाब का पिच कैसा होने वाला है, बट पटेल जी के ऊपर थोड़ा सा यहाँ पे आंखें देखा के देखना, पटेल जी इस साल अच्छा करेंगे। rcb वाले मिर्ची लगेगा तुम लोगों को। दो प्लेयर छोड़े हो ना, Harshal Patel one, second is Wanindu Hasaranga, दोनों के लिए तुम लोगों को बहुत बुरा लगेगा।
आमी के के आर, यस। kohli ऐसा करे क्या थर्ड पे आके India के लिए प्रैक्टिस करे, एंकर की जो rcb चाहिए वो भी एंकर वाला प्लेयर। kohli ऐसा करे क्या थर्ड पे आके India के लिए प्रैक्टिस करे, एंकर की जो rcb. देखो वो तो थर्ड पे ही खेलता है टी थ्री, तो मेरे को लगता है यार देखो फैब के साथ उसका जोड़ी काफी अच्छा है, एक मैच में किसी को जज मत करो। कैमरन ग्रीन भी तो फर्स्ट डाउन आ सकता है ना, Cameron Green actually first down में काफी सही जगह है उसका। शाकिब राइट बोला, अच्छा शाकिब का भी बात पढ़ लेते हैं। मुस्ताफिजुर को सुदूर वारना ठीक मतो यूज करते पारছে এখনো অবধি। यस सर, इसीलिए मैंने बोला एसआरएच। माही भाई के अंदर, माही भाई को तो हर प्लेयर का मतलब हमको भी जाए हमसे भी चार विकेट निकाल दे सर, क्या बोले सर। मैंने बात सुना है मतलब देखो कुछ तो भाई रहाणे का माल मटेरियल तो चेंज नहीं कर रहा है, रहाणे तो रहाणे ही है, अजिंक्य रहाणे ही है। अब प्लेयर कैसे बदल जा रहा है सर, प्लेयर बदल जा रहा है क्योंकि अरे ना ना महेंद्र सिंह dhoni का जलवा है सर, यही तो महेंद्र सिंह dhoni है। कल के मैच के बारे में भी कुछ बोलो, क्या जानना चाहते हो बोलिए आप लोग। कल के मैच के बारे में आप लोग क्या जानना चाहते हो? पीबीकेएस के बारे में, पीबीकेएस में हर्षल पटेल मैं आपको बता रहा हूं, जब जब कोई प्लेयर छोड़े हैं दिल्ली, दिल्ली का एक और प्लेयर भी आपको बता रहा हूं, राजस्थान का किस दिन मैच है, रोवमन पावल, एंड्रे रसल दिल्ली में था सर, एंड्रे रसल को छोड़ा स्टार बना था। आपको मैं बता रहा हूं next West Indian power hitter इस साल जो ipl का सुपरस्टार बन सकता है वो है रोवमन पावल, याद रखना। जिस जिस प्लेयर को ये लोग छोड़े हैं भाई, वो यो प्लेयर भाई सीधा टॉप में गया भाई। मैं आपको बता रहा हूँ रोवमन पावल के ऊपर नजर रखना, देखना इस साल उसका बड़ा अच्छा जाएगा। जो प्लेयर csk में आता है वो जीरो से हीरो बना के छोड़ दे, वही बात है यार, रहाणे मतलब अलग ही फॉर्म में। I felt Mayank Dagar should have bowled two more over. हाँ ठीक ठीक बोला स्टीव ने, एकदम सही बोला, दैट्स ए गुड पॉइंट। अगर तुम देखोगे वो जो बॉल किया था आई थिंक मिचेल को, डैरल मिचेल को, उसमें टर्न हुआ था जिसमें वो बैकफुट में रोक दिया बॉल को। मयंक डागर लुक प्रॉमिसिंग भाई, काफी अच्छा स्पिनर दिखा मेरे को। शाहबाज अहमद से तो अच्छा किया इसने। कल पंत का कमबैक कैसा रहेगा? ये सर पहला मैच बता नहीं सकते सर, इतने दिनों से आ रहा है यार। हम तो चाहते हैं अच्छा ही खेले, क्योंकि ऋषभ पंत को कमबैक करना है India टीम में।
RtxVivek भाई rcb का नेक्स्ट मैच चिन्नास्वामी में है, thank you बताया, पंजाब के साथ। तो चिन्नास्वामी में पंजाब के साथ, वो भाई इंटेंस होगा, इंटेंस हाई वोल्टेज मैच होने वाला है। rcb को दयाल को उसी तरह समझाना होगा जिस तरह से dhoni भाई ने फीस को समझा कि कहाँ यूज करना है फीस को। फीस बीच में ओवर में प्रेशर बना के लिए और विकेट मिल रहा जाता है, और दयाल को दयाल को पावर प्ले में यूज करना है। यही तो बात है यार, एक प्लेयर को आपको कैसे यूज करना है उसके लिए उस प्लेयर का मेंटेलिटी आपको समझना पड़ेगा, उस प्लेयर का स्किल को आपको समझना पड़ेगा कि ये बंदा को हम कहाँ पे यूज करा सकते हैं। यश दयाल, मैं आपको बार बार बता रहा हूं, मैं कोई फैन नहीं हूं यश दयाल का भाई। लोग बोलेंगे अरे क्या बोल रहा है, मैंने आज तो लोग देख रहे हैं भाई, हमने तो भाई हमारा लाइव जो लोग देखते हैं हमने बहुत पहले बोला है Yash Dayal is a very good bowler. एक बंदे को पांच छक्का पड़ गया तो इसका मतलब वो नहीं होता वो बंदा खराब है भाई। मैं तो बार बार बोलता हूँ Yash Dayal GT 2022 wicket search करो, बॉलिंग देखो क्या बंदा क्या बॉलिंग कर रहा था। और ये तो शुरुआत है, मैं आपको बता रहा हूँ, इसको थोड़ा स्विंग वगैरह मिले ना, ये एक एक मैच में आपको बता रहा हूँ तीन चार विकेट भी ले सकता है, याद रखना। फैफ तगड़े फॉर्म भाई, फैफ का पता नहीं यार तमसिल भाई, ये बात मेरे को समझ में नहीं आता। रेनू मित्तल rcb जितने भी फैंस हैं, ऐसे ट्वेंटी हुआ वहां पे ना चला इसका बल्ला, rcb में आते ही पहला मैच से फैफ इस फॉर्म में कैसे यार, ये ipl में जादू फैफ का अलग ही चलता है यार। विवेक भाई dhoni भाई इसीलिए सबसे अलग है क्योंकि dhoni प्लेयर को किधर खिलाना है, इस प्लेयर का किधर यूज हो सकता है, इधर इसका रोल ये दे दो। एक सेकेंड विवेक भाई, dhoni भाई इसीलिए सबसे अलग है क्योंकि dhoni प्लेयर को किधर खिलाना है, इस प्लेयर को किधर यूज कर सकते हैं, वही बात है ना। ये महेंद्र, ये देखो एक्सपीरियंस से आता है ये सब चीजें। महेंद्र सिंह dhoni कितने सालों से cricket खेल रहे हैं और प्लेयर को समझना चाहिए। वो जो साकिब ने एक बात बोला ना कि वार्नर समझता था, वार्नर समझता था ना भाई, लोग लाइक कर देना बाय the way, अगर आपने लाइक नहीं किया स्ट्रीम को, एक बार आपको अगर अच्छा लग रहा है, मैं सबका कमेंट भी लेने का कोशिश कर रहा हूँ, तो आप लोग जरूर लाइक कर देना स्ट्रीम को। Like and subscribe is absolutely free, इतना तो आप लोग कर ही सकते हो। Bro today is my birthday. अच्छा भाई, यूनिकेंजो एक्सी, यूनिकेंजो EXC brother, happy birthday to you. SR भाई कॉन्ग्रेचुलेशन ब्रदर। आपका कोई क्वेश्चन एसआर भाई?
मैंने एक्सपेक्ट नहीं किया था अनुज रावत, अनुज रावत काफी ज्यादा इंप्रेस किया यार। तुम क्या एक्सपेक्ट, तुम क्या एक्सपेक्ट नहीं किए थे? हम ही नहीं किए थे, हम खुद बोल रहे हैं। csk की बैटिंग डेप्थ बहुत अच्छी है, बहुत अच्छा है सच में सर, बहुत अच्छा है बैटिंग डेप्थ। देखो बैटिंग डेप्थ तो rcb का भी है, बट प्लेयर फॉर्म में रहना बहुत इंपॉर्टेंट है यार सर। और एक और बात भी है, मानो या ना मानो, प्लेयर का पोजीशन, मैं क्यों कैमरन ग्रीन को लेके बार बार बोल रहा हूं, कैमरन ग्रीन जिस दिन फर्स्ट डाउन में खेलेगा उस दिन मैं खुद उसको कप्तान बनाऊंगा rcb में। अगले दिन से वैसे फैब आने वाला है कप्तान भाई, हम तो बनाने वाले हैं। फैब का आ चुका है फॉर्म, हमने देख लिया है। बाकी लेकिन आपको बता रहा हूं csk से भी रचिन है जो प्लेयर, वो मैंने देख लिया। बाकी याद रखना एक प्लेयर मैंने अभी जो बोला कैमरन ग्रीन, ये अगर फर्स्ट डाउन में आता है भाई, ये प्योर तरीके से पेलेगा, मैं आपको बता रहा हूं। और अगर चिन्नस्वामी में खेले तो चिन्नस्वामी मुत्तुस्वामी वेणुगोपाल अय्या कर देगा भाई सामने वाले टीम का। ये बताओ अल्जरी टीम में, एक सेकेंड, हाँ भाई लोग फोन आया। हाँ ये I am back, new team 174, match हार गया लेकिन जहां जीतना वहां जीत गया। यस, टाइटल कार्ड में Mustafizur Rahman सेइंग टू dhoni। अच्छा अच्छा, थंबनेल में बोल रहे हो। नहीं, मैंने पहले वहां पे ये लिखना था एक्चुअली, हमने पहले बाद में गेम चेंजर लिखा है <laughs> बट वहां पे एक्चुअली मैं वहां पे जगह नहीं था, मैं वहां पे सोच रहा था ये लिखूं कि माही भाई यार मुझे देखो उस तरीके से ही बोल रहे हैं, माही भाई हमें फाइफर लेना था सर, यार क्या कर दिया माही भाई, हमें फाइफर लेने दो ना यार, ऐसा रिक्वेस्ट कर रहे हैं। विवेक भाई समीर रिजवी को अगर ऊपर खिलाना है तो कहाँ खिला सकते हैं? हम्म, अंबाती रायडू के जगह आई थिंक, अंबाती रायडू का ही तो आई थिंक आया ना। आप जैसे बोल रहे हो यश दयाल को अहमदाबाद में स्विंग मिल गया तब तो अपने पुराने टीम का ही मौज कर देगा। करेगा करेगा तो मैं आपको बता रहा हूं आर्यन भाई, लिख के ले लो, करेगा। मैं आपको बता रहा हूं, सिर्फ गुजरात टाइटंस के मैदान में नहीं, सिर्फ अहमदाबाद में नहीं भाई, जहां पे भी स्विंग मिलेगा इस बंदे को ये लेगा विकेट rcb के लिए। अरे हम मूर्ख थोड़ी है यार, एक्सपीरियंस है हमारे में। हमने दो प्लेयर ऐसे नहीं बोले, यश दयाल एंड कर्ण शर्मा, देख लेना यही दोनों rcb से सबसे ज्यादा विकेट लेने वाले हैं। हम जो बोलेगा वही होगा, क्योंकि हमारा एक्सपीरियंस है सर, बहुत सालों से cricket खेल रहे हैं, बहुत सालों से cricket को फॉलो कर रहे हैं। माही भाई को बंगाली आती है क्या? तो फीस बंगाली में बोल रहा है <laughs> हो सकता है भाई। आज आपके टी ट्वेंटी वाले एआई से खेला rcb <laughs> क्या बोल रहा है, 294 का टारगेट दे दिया, फिर मेरा रन चेज आया तो वहां से मैंने 34 5 हो गया, फिर dhoni से क्या बोल रहे हो भाई? तो फिर तुम्हारा लाइव देखना पड़ेगा भाई। एसआर भाई, एसआर भाई हम तो फिर तुम्हारा लाइव एक बार मैंने सोचा, पता है एसआर, मैंने आज सोचा था कि तुम स्ट्रीम कर रहे हो तो मैं सोचा एक बार रेड मारूं, फिर पता लगा कि अच्छा हुआ हमने तुमको रेड नहीं किया। फिर हमने तुम्हारा स्ट्रीम खोला, देखते हो तो घूम रहा है, बफर कर रहा है। सिराज अच्छा नहीं करेगा तो आकाशदीप आ जाएगा। Yes he is a good bowler. Akashdeep, Vijay Kumar Vyshak, वो भी अच्छा बॉलर है। भाई लोग तीन सौ लाइक कर दोगे? Let's go for the three hundred likes. Light चला गया था, ओके। और बताइए आप लोग, के के आर वर्सेस एसआरएच का एनी प्रेडिक्शन? भाई मैं बनाने वाला हूं यार, आप Telegram चैनल ज्वाइन कर लो, आपको वहां पे टीम मिल जाएगा। प्रेडिक्शन के बारे में आपको अगर जानना है क्या बताऊंगा तो प्लेयर बताओ आप लोग, क्या जानना चाहिए आप लोगों को। कल दोपहर का मैच का बताओ, आज के मैच के रिगार्डिंग तो सारे कुछ बोल दिए, कल के मैच के रिगार्डिंग आप लोगों को क्या जानना है बताओ, हम बताते हैं आंसर आपको। कल क्या लगता है किसका कमबैक बेटर होगा, पंत या धवन? हम्म धवन, गैरी, मुझे लग रहा है धवन अच्छा मारेगा कल। Travis Head, Travis Head, Travis Head मुझे लग रहा है पहला मैच ट्रेविस हेड का अच्छा नहीं जाएगा, मुझे ऐसा लग रहा है पर्सनली, मुझे ऐसा पर्सनली लग रहा है कि ट्रेविस हेड पहला मैच में उतना अच्छा कुछ खास कर नहीं पाएगा in the Eden Gardens pitch भाई। बट क्लासिन के ऊपर जरूर नजर रखना, क्लासिन काफी अच्छा करेगा, मैं आपको बता रहा हूं। हेनरिच क्लासिन बहुत बढ़िया वहां पे कर सकता है, याद रखना हेनरिच क्लासिन, नजर रखना हेनरिच क्लासिन के ऊपर। विवेक भाई, ऋतुराज और रचिन स्ट्रगल हुआ था तब स्टार्टिंग में दो तीन ओवर स्विंग मिला था। हाँ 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 हाँ, स्पेशली यश दयाल का जो बाहर के तरफ जा रहा था। भाई टी थ्री टू आया कब भाई? टी थ्री टू ने सवाल किया था कुछ, हमने तो पढ़ा नहीं। कल पंत का कमबैक आएगा, यस भाई लोग। वैसे हम कल लाइव कितने बजे आए ये भी बता दो। कल पीबीकेएस वर्सेस डीसी में कौन ट्रंप पिक हो सकता है जो मैच में गेम चेंज कर सकता है? आज जैसे Mustafizur Rahman है, कल अगर पिच सूट किया और अगर हर्षल को सही जगह यूज किया, हर्षल हो सकता है। I think Harshal के ऊपर नजर रहेगा ब्रदर। और रेनू ट्रंप पिक कल के लिए, टक्का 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 टक्का, कुलदीप, कुलदीप के ऊपर नजर रखना कल। और अगर तुम थोड़ा अननोन में से चाहते हो तो अननोन का भी बता सकते हैं, बताइए उसके बारे में। क्या आप अननोन पिक चाहते थे मेरे से?
स्टार्क वर्सेस कमिंस, आय हाय हाय उसका तो मजा आएगा भाई। कल कमिंस वर्सेस स्टार्क, ज्यादा विकेट कौन? आइए कमिंस का भी वैसे पुराना टीम है, ओल्ड टीम, बट ज्यादा विकेट यहाँ पे कौन लेगा, ये तो बड़ा मतलब ट्रिकी सवाल है सर। मुझे लग रहा है दोनों ही एक विकेट लेगा, कमिंस भी एक विकेट लेगा, स्टार्क भी एक विकेट लेगा। केकेआर का कप्तान श्रेयस अय्यर के बारे में प्रेडिक्शन, देखो श्रेयस का फॉर्म तो काफी अच्छा है यार, अब ईडन के पिच में कैसा पिच मिलता है इसके हिसाब से होगा सर कि अगर ये 2023 वाला वर्ल्ड कप वाला पिच रहा तो ज्यादा रन एक्सपेक्ट मत करना उस मैच पे। प्लेयर्स टू वॉच, अगर कल आपको प्लेयर देखने हैं कुछ तो आपको मैं ऐसे बता रहा हूं, फिल सॉल्ट, फिल सॉल्ट के ऊपर नजर रखना। अगर केकेआर फिल सॉल्ट को खिलाता है सर तो फिल सॉल्ट जलवा दिखा सकता है, बढ़िया खेल रहे हैं, बढ़िया फॉर्म में है। दूसरा प्लेयर बता रहा हूं आपको, एंड्रे रसल का बॉलिंग के ऊपर नजर रखना। एंड्रे रसल बैटिंग आएगा कि नहीं पता नहीं सर, बट बॉलिंग में वो दो तीन विकेट ले सकता है, याद रखना। दो प्लेयर मैंने बताया। और एसआरएच के तरफ से आपको देखना पड़ेगा, हम तो मतलब कंफ्यूज है कि एसआरएच टॉप चार किसको खिलाएगा, ये बताओ आप लोग, आपके हिसाब से एसआरएच चार प्लेयर किसको खिलाएगा फिर कल? मुझे लग रहा है शाकिब गुरबाज को पहले प्रेफर नहीं करेगा। सॉल्ट बहुत बढ़िया खेला ना प्रैक्टिस मैच में, अलग ही अटेंशन ग्रैब किया भाई, दो मैच में दोनों में अच्छा रन बनाया शाकिब भाई, बहुत बढ़िया फॉर्म में है फिल सॉल्ट। चलो ढाई सौ लाइक कर देते भाई लोग, टू फिफ्टी, टू फिफ्टी, हम जाते जाते टू फिफ्टी लाइक कर दो। अभी हुआ है टू थर्टी नाइन, जो जो ग्यारह बंदे आप लोगों ने लाइक नहीं किया, टू फिफ्टी कर दो, टू फिफ्टी, ढाई सौ। अनिकेत, अरे अनिकेत भाई हमें यार याद रहते हैं सर, हम किसी को भूलते नहीं हैं। विवेक भाई याद हूं मैं, आज बहुत टाइम बाद आया हूं, कैसे हो सर? Welcome welcome welcome. हम भूलते नहीं हैं भैया, यही तो विवेक भाई का खासियत है। तुसी जा रहे हो? नहीं अभी तो नहीं जा रहे हैं, बट अगर आप लोग लाइक कर दोगे तो हम थोड़ी देर और बात कर रहे हैं। और बताइए, पैट हेड, मार्क्रम, ये मेरा साउंड सब सही आ रहा था ना, तुम लोग बोले अच्छा हाँ साउंड तो ठीक ही आ रहा है। विवेक भाई रिस्ट्रिक्टेड एरिया में फैंटेसी कैसे खेले? <laughs> नहीं खेल सकते ना भाई, नहीं खेल सकते भाई, मत भी खेलो, पुलिस पकड़ के ले जाएगा भैया। भाई कल का मैच इतना महंगा, अरे पता है आर्यन भाई जो माइक ऑर्डर किए, माइक ही साला खराब निकला यार, माइक को वापस करना पड़ा, कुछ और ऑर्डर करना पड़ेगा। विवेक भाई मैं आज आ, मैंने पांच विकेट लिया मैक्सवेल से, अरे बाप रे बहुत गजब यार, बहुत गजब।
कल फैंटेसी में बनाओ अक्षर पटेल को सी या वीसी, जोरदार पेलेगा क्योंकि डीसी ने उसको लास्ट ईयर बैटिंग नहीं दी तो उसने गलती नहीं। बट एलियोर भाई लास्ट ईयर वाला इस बार बैटिंग नहीं है ना। लास्ट भाई मैं आपको बता रहा हूँ, लास्ट ईयर टॉप ऑर्डर भी ना फॉर्म में थे ना मिडिल ऑर्डर। अक्षर का अगर बैटिंग नहीं आएगा तो सिर्फ अक्षर को बॉलिंग के लिए आप सीवीसी नहीं दे सकते। बॉलिंग में सपोज विकेट ही नहीं मिला फिर तो बैटिंग ही नहीं मिलेगा भैया, चलेगा ही नहीं। कल आपको बता रहा हूं दिल्ली से पहला मैच है और स्पेशली मैं आपको दो तीन चीजें बताने वाला हूं। डेविड वार्नर, डेविड वार्नर के ऊपर जरूर नजर रखना क्योंकि डेविड वार्नर का ये साल last T twenty world cup होने वाला है, तो मुझे लग रहा है वो कमाल करके जाएगा सैया इस बार, मुझे लग रहा है पेलेगा। और पृथ्वी शॉ, पृथ्वी शॉ का पहला मैच काफी अच्छा जाता है सर। पृथ्वी शॉ भाई उसके ऊपर नजर रखना, उसको ले लेना टीम में। हम वैसे इसका टीम तो नहीं डाल सकते यार, हमको तो वो भी करना है, फैंटेसी टीम भी डालना है हमको। कल सुबह उठ के उसका टीम, भाई मैं के के आर और इसका फैंटेसी वीडियो बना दूंगा, ठीक है। तो भाई सात लाइक बाकी है, सात लाइक। कौन ऐसे बंदे हैं जो सात लाइक नहीं किए, जल्दी से करो। एक घंटे का लाइव होने वाला है, एक घंटे का लाइव ठीक है भाई लोग, क्या बोलते हो? विवेक भाई शॉ तो नहीं ले पाऊंगा <laughs> लेना पड़ेगा सर अनिकेत, बाद में पछताओगे, लेकिन मैं आपको बता रहा हूं। कल क्या पंत कीपिंग करेगा? हाँ कुमार कुशाग्रा को खरीदा तो था, बट अभी सुनने में आया है कि पंत ही खेलेगा, पंत ही विकेट कीपिंग करेगा। एनसीए ने फुल्ली फिट डिक्लेयर कर दिया ना, एंड पंत ने खुद बोला है। कल मार्करम वीसी बनाऊंगा। मार्करम भाई हो सकता है आर्यन भाई, क्योंकि एज ए कप्तान था इतने दिन, मार्करम एज ए प्लेयर काफी अच्छा है, अच्छा चॉइस आर्यन भाई, दैट्स ए गुड चॉइस। हमारा सीवीसी तो आपको दिख ही जाएगा। कल सुबह हमको कोई हमारे व्हाट्सएप में एक मैसेज कर देना भाई कि विवेक भाई एक बार फैंटेसी टीम डाल दो। सुबह हमको उठ के भाई अब उठना पड़ेगा भाई। भाई मेहनत देखो, मतलब सुबह से चालू हुआ है करनामा, दस बजे से स्पॉन्सर का दो वीडियो किए, उनके चैनल में आएगा कल। उसके बाद अपन अपना लाइव किए, फिर लाइव के बाद फैंटेसी का टीम बनाए, फिर पूरा मैच देखे, फिर से आ गए हम लाइव, फिर से हम जाने वाले सोने में। सो भाई सिर दर्द कर रहा है। एक बार ठीक से पढ़ो अच्छे से विवेक भाई, मैं क्या कह रहा, ये क्या कह रहा, ये क्या कह रहा भाई। थैंक्स फॉर द फोर्टी एलियर भाई।
पगला गए हो क्या रात को? अच्छा तुमने कुछ लिखा है, कल फैंटेसी में बनाओ अक्षर पटेल को सी या वीसी, जोरदार पेलेगा क्योंकि डीसी ने उसको लास्ट ईयर बैटिंग नहीं दी तो वो गलती इस बार नहीं होगी। अच्छा नहीं होगी, और बॉलिंग भी करेगा जोरदार। नहीं सर आप गलत हो, डीसी ने बैटिंग नहीं, डीसी कौन होता है देने वाला सर? अक्षर को आना पड़ा बैटिंग करने क्योंकि कोई चला नहीं। थोड़ा बुद्धि लगाओ सर, बुद्धि, बुद्धि को थोड़ा इस्तेमाल करो। अक्षर कैसे आएगा? ओपनिंग करेगा David Warner, Prithvi Shaw, first down में आएंगे मिचेल मार्श, भाई वो भी तो बड़ा डेंजर प्लेयर है। अरे बाप रे, मिचेल मार्श खेल रहा है तो वो एक रोल ले ही जाता है। उसके बाद इस साल ऋषभ पंत आ रहा है भाई, तो यहां तक तो बैटिंग हो ही गया भाई, यहां से खेलेगा भाई। अब ये ऐसा दिल्ली का वो टॉप ऑर्डर नहीं है, यहां अच्छा खेलेगा। यहां पे एक प्रॉब्लम है जहां पे हैरी ब्रूक नहीं है, तो हैरी ब्रूक के जगह कौन आएगा ये एक सवाल होगा। तो कहाँ आएगा यार एलिवर भाई? अक्षर पटेल तो भाई उसके बाद ललित आएगा। अब जिसके उसके जगह जो खिलाने वाला है, अगर ये लोग ट्रिस्टन स्टब्स को खिलाते हैं फिर ट्रिस्टन स्टब्स आएगा, अक्षर तो उसके नीचे आएगा भाई, नहीं देगा बैटिंग ब्रदर उसको ऊपर में। नॉर्जे रबादा में किसको पिक करना चाहिए कल? नोकिया रबादा जगह नहीं बन रहा क्या? एक का बन रहा क्या? देखो मुझे लग रहा है आर्यन भाई नोकिया का परसेंटेज कम होगा। जैसे मेरा एक चीज आज गलती हो गया ग्रीन के वजह से, क्लीन स्वीप हो जाता मेरा आज। मैंने ग्रीन का बैटिंग से सोचा था, मुझे लगा नहीं था ग्रीन को इतना बॉलिंग मिल जाएगा, अगर नहीं होता तो I think फिर हो जाता कारनामा। बट नोकिया I think ज़्यादा सिलेक्टेड परसेंटेज नहीं होगा, और नोकिया क्या फॉर्म में रहता है तो I think Rabada को नहीं छोड़ सकते आप आर्यन भाई, वो गलती करना मुश्किल है, बड़े प्लेयर को छोड़ना मतलब बहुत रिस्क, क्योंकि वो सबके टीम में होने वाला है। जो प्लेयर सबके टीम में होगा अगर वो ना भी चले आपको रखना पड़ेगा कैसे भी करके। विवेक भाई क्या पता मिस्ट्री स्पिनर वरुण चक्रवर्ती कुछ कमाल कर दे। कुछ कमाल करने की बात नहीं है, वो करेगा ये साल। ये साल केकेआर के लिए सबसे ज्यादा विकेट वरुण चक्रवर्ती ही लेगा। ये साल केकेआर के लिए जो सबसे ज्यादा विकेट लेने वाला है वो है वरुण चक्रवर्ती सर, वही लेगा। इसमें कोई मतलब कुछ है नहीं, आपको बता रहा हूं मैं। मिचेल स्टार्क आ जाए, कोई भी आ जाए, मैंने उसका खेल देख लिया है। आप इस बात को भी रिकॉर्डिंग करके रख लीजिए, आप बाद में आके बता देना। इस साल वरुण चक्रवर्ती मौज करके छोड़ देगा।
विवेक भाई याद है क्या आज बहुत दिनों बाद आया हूँ? मानस ना, मानस तुम्हें तो याद नहीं। अरे सागर भाई welcome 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 welcome. Phil Salt DC में अच्छा खेला मगर क्यों रिलीज किया? डीसी वाले का हमें कुछ पता नहीं है सर, जो भी निकलते हैं बहुत मारता है। मैं तो आपको बता रहा हूं, बेचारा डिमोट हो गया था भैया, डीसी से निकला, दो दो सेंचुरी मारे, उसको बहुत एक्सपेक्टेशन था। एक्चुअली उसको बुरा लगा कि ipl में कोई उस बंदे को पिक ही नहीं किया, अनसोल्ड हुआ। बट ऊपर वाला ना दूसरा चांस सबको देता है सर। और वहीं पे जेसन रॉय बाहर गया, रेनू मित्तल का फेवरेट प्लेयर, वो निकल गया और आया फिल सॉल्ट, एक्सेप्ट किया ऑफर को। और इस साल मैं आपको बता रहा हूं पेलेगा बंदा। बंदा अगर सही जगह, सही जगह पे, अगर सही जगह तो खेल ही रहा है ओपनिंग में, पेलेगा भाई, पलेगा पेलेगा, बहुत बढ़िया फॉर्म में है। What about Bhuvi? भुवी का लिए मैं आपको यही बात कहना चाहता हूं, बहुत बड़ी बात है भुवी के लिए। इस साल अगर टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में भुवनेश्वर कुमार को अपना नाम फिर से देखना है, India के लिए अगर फिर से टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप खेलना है तो भुवनेश्वर कुमार को बेहतरीन कमबैक करना पड़ेगा, बेहतरीन, क्योंकि मोहम्मद शमी बाहर हो चुका है टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप से। सो ये सबसे बड़ा चांस है भुवनेश्वर कुमार का कि वो आए और अपना जगह, खोया हुआ जगह वापस ले। तो देखते हैं क्या वो कमबैक कर सकता है कि नहीं। फीलिंग आ रहा है कि बेयरस्टो एक रोल, बट बेयरस्टो का फॉर्म नहीं है ना आर्यन भाई, ये एक मैटर है। बेयरस्टो चलेगा तो आपको पता है ना बेयरस्टो कैसा पेलता है। <laughs> एसआरएच का वो सीजन मैं कतई नहीं भूल सकता। बाकी मैं आपको फाइनल टीम तो आपको मिल ही जाएगा, मैं देखता हूँ क्या फॉर्म बाकी मैं करता हूँ। एंड भाई लोग चलते हैं आज के लिए यार, एक घंटे का लाइव किया या थोड़ी देर हम और रहे, आप लोग बताइए, आप लोगों के ऊपर है। क्या रहना कि हमको जाना है, रहना है कि जाना है? चले क्या आज के लिए बाय बाय करते हैं, कल मिलते हैं, क्या बोलते हो? एक घंटा ठीक है बोलो यार। rcb के हारने का सबसे बड़ा reason only short bowling yorker. Okay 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 okay, फिर हम चलते हैं, एक बार बाय बाय कर दो सब लोग मिलके, एक बार बाय बाय कर दो, हम लोग मिलते हैं अगले दिन। गुड नाइट, सोने जाओ, हमको भी थोड़ा सो के यार सुबह उठ के फिर से एक और शॉर्ट्स बनाना है Kolkata के ऊपर। सो, आएंगे रोज रोज, एक घंटा ठीक है post match live. Good night, bye bye, see you tomorrow, let's go.